अब तक आपने अनेक देवी देवताओं और उनकी मान्यताओं के बारे में सुना होगा, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी देवी के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके रूप के पीछे एक अनोखी कहानी है। उनका रूप अन्य देवी देवताओं की तरह सुहागन और अति लुभावना नहीं, बल्कि डरावना और क्रूर होता है। यह विधवा किंतु इनका यह विधवा रूप है, परंतु कहा जाता है कि ये यहाँ पर आने वाले सभी भक्तों की मुराद पूरी करती हैं। इनका पूजन सिर्फ विधवाएं ही करती हैं, किंतु सुहागिन स्त्रियां भी इनसे अपने पति, पुत्र और परिवार के लिए सुख समृद्धि व दीर्घायु मांगती हैं। ये है माता धूमावती। माता धूमावती की जयंती 12 जून के अवसर पर पड़ती है और इनसे जुड़ी हुई कई बातें हैं। इनमें से कुछ बातें आज हम आपको बताने जा रहे हैं। मध्य प्रदेश के दतिया जिले में माता धूमावती का अपना एक स्थान है। यह मंदिर अनोखा है। यहाँ सबसे विशेष बात यह है कि धूमावती माता को नमकीन पकवान जैसे मंगोड़े, पकौड़ी, कचौड़ी, समोसे व नमकीन चीज़ों का भोग लगाया जाता है, जिनकी दुकानें यहाँ आसपास ही हैं। लोग इन्हें प्रसाद के रूप में खरीदते हैं। बाद में भक्त इन्हीं प्रसादों को आपस में बांटते व खाते हैं। सीतापुर यूपी व नेपाल में भी माता धूमावती के मंदिर हैं, पर यह मंदिर अपने आप में अनोखा है। माना जाता है कि माँ पीताम्बरा पीठ की स्थापना एक संत, जिन्हें स्वामीजी महाराज कहा जाता है, उन्होंने की थी। स्थानीय किंवदंती के अनुसार इस पीठ परिसर में माता धूमावती की स्थापना न करने के लिए अनेक विद्वानों ने स्वामी जी से आग्रह किया था। तब स्वामी जी ने कहा कि माँ का भयंकर रूप तो दुष्टों के लिए है, पर भक्तों के लिए ये एक दयालु व अति प्रिय है। जब माँ पीताम्बरा पीठ में धूमावती माता की स्थापना की गई थी, जब पीताम्बरा पीठ में माँ धूमावती की स्थापना की गई थी तो उसी दिन स्वामीजी महाराज ब्रह्मलीन होने की तैयारी शुरू कर चुके थे। बताया जाता है कि ठीक एक वर्ष के बाद माँ धूमावती की जयंती के दिन स्वामीजी महाराज ब्रह्मलीन हो गए थे। माँ धूमावती की आरती सुबह शाम होती है, लेकिन भक्तों के लिए माँ धूमावती मंदिर शनिवार की सुबह दो घंटे के लिए खोला जाता है। बाकी समय यह मंदिर बंद रहता है, मतलब इसके पट लगे रहते हैं। इनके दर्शन केवल शनिवार के दिन होते हैं।
दस महाविधाओं में से उग्र माँ धूमावती का स्वरूप विधवा का है और कौआ इनका वाहन है। माता श्वेत व मलिन वस्त्र धारण करती हैं और उनके केश खुले हुए हैं। शनिवार को काले कपड़े व काले तिल माता को भेंट किए जाते हैं। धूमावती की साधना करने से तांत्रिक बाधाएं कट जाती हैं। पौराणिक ग्रंथों के अनुसार ऋषि दुर्वासा, ऋषि भृगु, परशुराम आदि की मूल शक्ति माँ धूमावती हैं। सृष्टि कलह की देवी होने के कारण इन्हें कलह प्रिया भी कहा जाता है। चौमासा देवी का प्रमुख समय है। ये समय इनको अति प्रिय है, यानी कि देवी को बारिश का मौसम अति प्रिय है, जब देवी का पूजा पाठ किया जाता है। इनकी जयंती पूरे देश में धूमधाम से मनाई जाती है। वह यह भक्तों के कष्टों को दूर करती है। जीवन में एक बार यह मंदिर अवश्य दर्शन करने के योग्य है। अपना समय देने के लिए धन्यवाद। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें व चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।